नमस्कार, न्यूज पीआर में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ प्रीति झा। बिहार में शराबबंदी कानून लागू है, लेकिन इसके बावजूद भी शराब के जो अवैध धंधे हैं वो बंद नहीं हो रहे हैं। कई ऐसे जगह है जहां पर, कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां पर शराब माफियाओं को पकड़ा भी जा रहा है, लेकिन इस पे पुलिस जो है, पुलिस कोई भी कार्रवाई करती हुई नज़र नहीं आ रही है। और हम आपको बता दें कि इसी को लेकर पटना हाईकोर्ट ने अपनी नाराज़गी जताई है और उन्होंने साफ तौर से पुलिस को भी फटकार लगाई है और कहा है कि जो भी इस शराब धंधे में लोग पकड़ा रहे हैं, जो भी माफिया पकड़ा रहे हैं, उनके तमाम संपत्तियों का ब्यौरा उन्हें देना होगा। जी हाँ, और साथ ही साथ संपत्ति की जांच करने का आदेश भी हाईकोर्ट ने दिया है। हाईकोर्ट ने इसके लिए आयकर विभाग और प्रवर्तन निदेशालय की जिम्मेदारी दी है। पटना हाईकोर्ट ने कहा कि शराब के अवैध कारोबार से जिन लोगों ने काली कमाई की है उनकी अवैध संपत्ति की जांच पड़ताल होनी चाहिए और यह तय होना चाहिए कि उन लोगों का नाम सामने आए। इन सब के खिलाफ प्राथमिकी दर्ज भी होनी चाहिए और कानूनी कार्रवाई भी साथ में साथ होनी चाहिए। मुजफ्फरपुर और वैशाली से जुड़े कई मामलों की एक साथ सुनवाई करते हुए पटना हाईकोर्ट ने स्पष्ट तौर पर कहा कि शराबबंदी कानून के बावजूद बिहार में जिस तरीके से बड़े पैमाने पर शराब बरामद हो रहे हैं और जो लोग भी यहाँ इसमें संलिप्त हैं उन पे पूरी तरीके से कार्रवाई नहीं की जा रही है। कहीं ना कहीं पुलिस जो है वो भी लापरवाही बरत रही है, क्योंकि सही तरीके से इन पर एक्शन नहीं हो रहा है। हाईकोर्ट ने कहा कि उन जिलों की पुलिस आरोपियों को गिरफ्तार करने में पुलिस जो है कोई भी दिलचस्प दिलचस्पी नहीं दिखा रही है, जहां शराब की बरामदगी बड़े पैमाने पर हुई है। हाईकोर्ट ने इसे गंभीर मसला माना है और हाईकोर्ट ने इस बात पर हैरानी भी जताई है कि अपराध में शामिल सिंडिकेट के लोगों को गिरफ्तार नहीं किया जा रहा है। और इस मामले को गंभीरता से लेते हुए हाईकोर्ट ने पटना के एसएसपी और एसपी को अपने यहाँ लंबित शराब के केस का पूरा ब्यौरा देने को कहा है, पूरा ब्यौरा निर्देश दिया है। पटना हाईकोर्ट इस मामले को लेकर कितना सख्त है इस बात से साफ तौर से समझा जा सकता है और उसने टिप्पणी की है और टिप्पणी में स्पष्ट कर दिया है कि भारी मात्रा में शराब की जब्ती होने के बाद थाना प्रभारी, जिला पुलिस और उत्पाद विभाग के अधिकारी सिंडिकेट के खिलाफ कोई भी एक्शन नहीं ले रहे हैं। और हाईकोर्ट ने इन मामलों में आयकर विभाग के महानिदेशक और ईडी की प्रतिवादी बनने का आदेश भी दिया है। और हाईकोर्ट ने साफ तौर से ये स्पष्ट कर दिया है कि इस जो शराब के अवैध धंधे हैं इसमें जो भी बड़े लोग संलिप्त हैं उस पर पूरी तरीके से कार्रवाई करें। पुलिस की लापरवाही देखी जा रही है, पुलिस का देखा जा रहा है कि माफियाओं के खिलाफ कोई भी कार्रवाई नहीं हो जा रही है, उनके लेकर कोई भी जो मामले हैं वो दर्ज नहीं हो रहे हैं। तो इस पर हाईकोर्ट ने साफ तौर से कड़ी निंदा की है और कहा है कि वह शराब के कारोबार में जिन लोगों ने भी काली कमाई की है उनकी पूरे संपत्ति का ब्यौरा हाईकोर्ट को सौंपा जाए और जो भी माफिया, जो भी सिंडिकेट इसमें शामिल है उन पर पूरी तरीके से कड़ी कार्रवाई की जाए। तो फिलहाल इस वीडियो में आज बस इतना ही। बाकी के खबरों के लिए देखते रहे न्यूज़ पीआर। अगर आपने हमारे चैनल न्यूज़ पीआर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे जल्द ही सब्सक्राइब कर दें। धन्यवाद।